Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा और मैं दोबारा आपके सामने प्रकट हो गया हूं हिंदी के यहाँ पे बहुत ही most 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 important question को लेके। आप लोग अपने दोस्तों के साथ वीडियो को फटाक से शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना यार, सब्सक्राइब मारिए, सब्सक्राइब मारिए। सोलह फरवरी की इससे बाहर क्वेश्चन आने वाला नहीं है, तो मैं सोचा कि यार इतने आपको मुहावरे करवा दिया जाए, इतने आपके व्याकरण करवा दें कि आप सोलह फरवरी को जाएँ तो यही छाप के चले जाएँ। सोलह फरवरी को जाएं तो आप यही छाप के चले आइएगा, इससे बाहर आने वाला नहीं है। मैं लिख कर दे रहा हूं आपको, मैं लिख कर दे रहा हूं, आप लिख के ले लीजिए मुझसे, इससे बाहर आने वाला नहीं है। तो यहाँ पे निम्नलिखित मुहावरों और लोकोक्तियों में से किसी एक का अर्थ लिखकर आप वाक्य प्रयोग कीजिए। दो नंबर का है, मैं सारा का सारा पढ़ाऊंगा, एक नहीं पढ़ाऊंगा, मैं सारा का सारा पढ़ाऊंगा। और इसमें से जो दाल में काला है बार बार रिपीट किया जाता है, जो दाल में काला है बार बार रिपीट किया जाता है, आपके हर साल पेपर रिपीट किया जाता है। भाई साहब बहुत इंपॉर्टेंट वाले क्वेश्चन है, तैयार कर लीजिएगा। चलिए एक एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, दो नंबर आपका पक्का करवाएंगे। मुख में राम बगल में छुरी, मुख में राम बगल में छुरी, यानी कि कटपूर्ण व्यवहार करना। क्या हो जाएगा? कटपूर्ण व्यवहार करना। कटपूर्ण व्यवहार करना मतलब मुख में राम बगल में छुरी। इसका मतलब है राम और श्याम दोनों अच्छे मित्र हैं, राम और श्याम दोनों अच्छे मित्र हैं, परंतु मौका पाते ही एक दूसरे की बुराई करने लगते हैं। आप लोग बहुत परम मित्र होंगे आपके, हाँ दोस्त, लेकिन मौका पाते ही बुराई करना शुरू कर देते हैं। तो आप कहते हैं ना, अरे यार मुंह में राम बगल में छुरी वाला काम कर रहे हो, ठीक है। होनहार बीर बीरवान के होत चिकने पात, होनहार बीरवान के होत चिकने पात, यानी कि प्रतिभाशाली व्यक्ति के लक्षण आरंभ में दिखने लगते हैं। फोन साइलेंट कर लेते हैं क्योंकि थोड़ा मैसेज आपका आ गया और मैसेज आ जाएगा तो मैं यहाँ पे डिस्टर्ब हो जाऊंगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे? प्रतिभाशाली, प्रतिभाशाली व्यक्ति की, व्यक्ति के लक्षण के लक्षण प्रारंभ में, प्रारंभ में ही दिखने लगते हैं, दिखने लगते हैं, ठीक है ना। होत वीर होनहार वीरवर होनहार वीरवान के होत चिकने पात, यानी कि प्रतिभाशाली व्यक्ति के लक्षण प्रारंभ में ही दिखने लगते हैं। अपने पैरों पर खड़ा होना, यानी कि स्वावलंबी होना, स्वावलंबी होना, स्वावलंबी होना मतलब अपने पैरों पर खड़ा होना। इसका मतलब क्या हो जाएगा? प्रत्येक माँ बाप का सपना होता है कि उसके बच्चे स्वावलंबी हो, यानी कि अपने पैरों पर क्या हो, खड़े हो। दाल में काला होना, कुछ न कुछ गड़बड़ होना। आप स्कूल में बहुत पहले पहुंच जाते हैं, जरूर कुछ दाल में काला है। स्कूल की छुट्टी चार बजे हो जाती है, लेकिन आप आते हैं पांच बजे, लाडले, दाल में कुछ काला है, ठीक है ना।
मजा आ रही नहीं पढ़ने में? अच्छा बताइए, मजा आती नहीं हमारी क्लास करने में? हाँ? मजा आती कि नहीं? एकदम यार इंजॉय लेके यार पढ़ाई करो। पढ़ाई में क्या है, एकदम इंटरेस्ट होना चाहिए, बोरिंग नहीं कि आए हम पढ़ा दें, अरे यार बहुत डर रहे हैं बच्चे, अब अब अब, अब डरवा के चल दें यार, कोई मतलब है नहीं यार। एकदम इंजॉय करते हुए पढ़ोगे ना, पढ़ने का अलग ही मजा होता है यार। और ऐसी पढ़ाई करनी भी चाहिए, मजे लेते हुए यार पढ़ाई करो, कोई दिक्कत नहीं। चलिए, निम्नलिखित शब्दों के sandhi vichchhed के सही विकल्प चुन कर आपको चयन करना है, मतलब कि सही विकल्प का चयन करना है आपको। सबसे पहला यहाँ पे स्वागतम का sandhi vichchhed है। देखिए कई बार रिपीट किया गया, आप बता दीजिए ये कई बार रिपीट किया गया कि नहीं। मैं जितनी क्लास करवाया हूं नायक का, स्वागतम का, बार बार भाई sandhi vichchhed पूछा गया है, पे sandhi vichchhed बार बार पूछा गया है। तो स्वागतम का sandhi vichchhed क्या होता है आपको बताना है यहाँ पे। ए स्वाधन आगतम, बी सुधन आगतम, सी स्वाधन आगतम, डी स्वाधन गतम। तो स्वागतम का sandhi vichchhed क्या हो जाएगा? स्वागतम का sandhi vichchhed हो जाएगा सुधन आगतम। सुधन आगतम मतलब कि स्वागतम, स्वागतम का sandhi vichchhed हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद नायक, नायक का लाडलो sandhi vichchhed क्या हो जाएगा? छाप डालिए, नायक का sandhi vichchhed क्या हो जाएगा? नय धन अकह, नाय धन कह, न धन अक अयकह, ने धन अकह। तो नायक का sandhi vichchhed क्या हो जाएगा? आपको छापना वाला प्रश्न है। नय धन अकह, नय धन अकह किसका हो जाएगा? नायक का sandhi vichchhed हो जाएगा। नायक का sandhi vichchhed क्या हो जाएगा? नायक का हो जाएगा नय धन अकह, नायक का sandhi vichchhed हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट वाला क्या ये क्वेश्चन है, इससे बाहर आपके पेपर में आने वाले नहीं है, बार बार रिपीटेड किए गए क्वेश्चन है। सज्जन का sandhi vichchhed, देखिए ये तो ये तो पहली बार आप देख रहे होंगे, लेकिन वो, वो दोनों जो ऊपर दिखे हैं वो बार बार रिपीट किए गए हैं। सज्जन का sandhi vichchhed है सत धन जन, सत धन जन, सधन जन, सद धन जन। तो सज्जन का sandhi vichchhed क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे हो जाएगा सत धन जन होगा। पहला वाला आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? सत धन जन। किसका हो जाएगा? सज्जन का sandhi vichchhed हो जाएगा। क्लियर है? उसके बाद चलिए यहाँ पे ख वाला क्वेश्चन है। ख वाला क्वेश्चन क्या है? विभक्ति और वचन पहचानना है। दिए गए निम्नलिखित शब्दों की विभक्ति और वचन के अनुसार चयन कीजिए। नामने में विभक्ति और वचन है। भाई साहब नामने में कौन सी विभक्ति कौन सा वचन है? नामने में कौन सी विभक्ति कौन सा वचन है? चतुर्थी विभक्ति एक वचन, पंचमी विभक्ति बहुवचन, द्वितीया विभक्ति द्विवचन या सप्तमी विभक्ति एक वचन। तो नामने में कौन सी विभक्ति कौन सा वचन है? तो नोट कर लीजिए, जो नामने है इसमें चतुर्थी विभक्ति एक वचन है। चतुर्थी विभक्ति एक वचन किसमें है? नामने में चतुर्थी विभक्ति एक वचन है।
चतुर्थी विभक्ति एक वचन किसमें है? नामने में है, नोट कर लीजिए। राजन, राजन शब्द में विभक्ति और वचन है। जो राजने शब्द में विभक्ति और वचन है आपको बताना है। काफी इंपॉर्टेंट वाला ये टॉपिक है, क्वेश्चन है भाई साहब, इससे बाहर आपके पेपर में आने वाला भी नहीं है, इससे बाहर आपके पेपर में आने वाला नहीं है, इसलिए आप इसे आप लोग जरूर बता दीजिए क्या है। राजना शब्द में विभक्ति और वचन है, कौन सी विभक्ति कौन सा वचन है? तो राजनह में जो विभक्ति और वचन है वह है आपका प्रथमा विभक्ति एक, प्रथमा विभक्ति बहुवचन, प्रथमा विभक्ति बहुवचन। डी वाला क्या हो जाएगा? राइट ऑप्शन हो जाएगा। प्रथमा विभक्ति बहुवचन आपका राजनह शब्द में विभक्ति और वचन कौन सी है? प्रथमा विभक्ति बहुवचन है। कौन सी है? प्रथमा विभक्ति बहुवचन किसमें है? राजनह में है। छापे वाला प्रश्न छाप डालेगा। उसके बाद यहाँ पे बारह वाला है, बारह का क है, निम्नलिखित शब्द युग्मों का सही अर्थ चयन करके लिखिए। भवन और भुवन, भवन और भुवन, सृष्टि और घर, मकान और संसार, सपना और पराया, जीव और ईश्वर। तो भवन का मतलब होता है मकान। क्या होता है? भवन का मतलब होता है मकान। क्या होता है? मकान होता है। भवन का मतलब क्या होता है? मकान होता है। और भुवन का मतलब होता है संसार। क्या होता है? संसार होता है। तो मकान और संसार, मकान और संसार किसका है? यह भवन और भुवन का है। भवन और भुवन का क्या है? मकान और संसार है। उसके बाद सूत और सूत, एक सूत छोटा ऊ एक बड़ा ऊ। तो सूत और सूत का क्या होता है? तो सूत और सूत का जो है, देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट वाले हैं भाई साहब, इसको आप छाप लीजिएगा। सूत का मतलब होता है पुत्र, सूत का मतलब क्या होता है? पुत्र होता है। क्या होता है? पुत्र होता है। और सूत का मतलब क्या होता है? धागा होता है। ये क्या होता है आपका? धागा होता है। सूत का और सूत का क्या होता है? पुत्र और धागा होता है। तो यहाँ पे पुत्र और धागा कहाँ पे? सी ऑप्शन आपका राइट है। नीचे चले आएंगे, नीचे चले आएंगे आप लोग। ख वाला यहाँ पे ख क्या है? निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक शब्द के दो अर्थ लिखिए। जनक कनक स्नेह, जनक कनक स्नेह। तो आपको दो नंबर मिलेगा। तो हम लोग तीनों लिख लेंगे। लिख लीजिए, जनक का होता है जन्म देने वाला, जन्म देने वाला। जनक का क्या होता है? जन्म देने वाला। और क्या होता है आपका? राजा होता है। क्या क्या होता है? राजा होता है। कनक मतलब क्या होता है? सोना होता है। और क्या होता है? धतूरा होता है। जनक का क्या हो, कनक का क्या होता है? सोना होता है और धतूरा होता है। स्नेह का क्या होता है? प्यार और चिकनाई होता है। क्या होता है? स्नेह मतलब प्यार होता है और स्नेह मतलब क्या होता है? चिकनाई होता है, चिकनाई होता है। तो जनक का क्या होता है? जन्म देने वाला और राजा होता है। कनक का क्या होता है? सोना होता है, धतूरा होता है। स्नेह का क्या होता है? प्यार होता है और चिकनाई होता है। तो इंपॉर्टेंट वाले क्वेश्चन भाई साहब छाप डालिएगा, इससे बाहर आने वाला नहीं है। ग वाला यहाँ पे, ग वाला क्वेश्चन क्या देख लीजिए।
वाक्यांशों के लिए एक शब्द का चयन करके लिखिए, वाक्यांशों के लिए एक शब्द का चयन करके लिखिए जिसका कोई उपमा न हो। अपरिमेय, अद्वितीय, अनुपम, अनुपम, या फिर यहाँ पे क्या है, या फिर यहाँ पे है आपका विरूपम। तो जिसकी कोई उपमा ना हो उसे क्या कहते हैं, उसको हम लोग अनुपम कहते हैं। जिसकी कोई उपमा ना हो उसको हम लोग अनुपम बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई साहब? अनुपम बोलते हैं। नोट कर लीजिए। सौ वर्ष का समय, सौ वर्ष का समय जो होता है वो आपका शताब्दी कहलाता है। क्या कहलाता है? सौ वर्षों का समय आपका शताब्दी कहलाता है। लिख लीजिए शताब्दी, शताब्दी आपका सौ वर्षों का समय होता है। फिर यहाँ पे आपको शुद्ध वाक्यों को लिखना है, शुद्ध वाक्यों को लिखना है, वह दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। पुराने बातों को भूल जाओ, पुराने बातों को भूल जाओ। हर एक का आपको आंसर देना है और देखिए मैं एक एक का दे देता हूँ यहाँ पे आंसर। पुराने बातों को भूल जाओ, इसका क्या हो जाएगा, आप लिखेंगे पुरानी, पुरानी बातों को भूल जाओ, पुरानी बातों को भूल जाओ। फिर यहाँ पे दूसरा वाला, केवल सौ रुपए की बात है, केवल सौ रुपए की बात है, तो यहाँ पे लिखेंगे केवल सौ रुपए की बात थी। क्या थी यहाँ पे? केवल सौ रुपए की बात थी। यहाँ पे लिखा था केवल सौ रुपए मात्र की बात थी, तो मात्र हटा के सीधा लिखेंगे केवल सौ रुपए की बात थी। यहाँ पे पुराने, यहाँ पे बड़ी ई कर देंगे, पुरानी बातों को भूल जाओ। वह मुझे अपना शत्रुता समझता है, वह मुझे अपना शत्रुता, तो शत्रुता कोई मतलब है नहीं, तो वह मुझे अपना शत्रु समझता है। क्या लिखेंगे? वह मुझे अपना शत्रु समझता है, समझता है। अब अगला यहाँ पे, अगला क्या है? अब चल लेना चाहिए, अब चल लेना चाहिए, यानी कि अब चलना चाहिए। क्या हो जाएगा? अब चलना चाहिए, अब चलना चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपका पूरा पूरा व्याकरण मैंने खत्म करवा दिया। बाकी ये इसको मैं वन शॉट वीडियो में लेके आऊंगा। रस छंद अलंकार मैं एक ही वीडियो में खत्म करवा दूंगा, चिंता मत करिएगा। रस छंद अलंकार मैं एक ही वीडियो में करवाने वाला हूं, इसकी चिंता मत करिएगा। फिर यहाँ पत्र लेखन मैं करवा दूंगा और नीचे है आपका निबंध लेखन, ये नौ नंबर तो मैं करवा ही दूंगा। तो ऊपर जो व्याकरण था इसके सभी महत्वपूर्ण मैंने प्रश्नों को कवर करवाया भाई साहब। जाके सोलह फरवरी को यही छापिएगा, सोलह फरवरी को जाकर आपको यही व्याकरण के प्रश्न सारे सारे छापना है, ठीक है ना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो कैसा लगा, पसंद आया कि नहीं कि कमेंट कर दीजिएगा, और आपको जो ना समझ आया है वो भी आप कमेंट कर दीजिए, ठीक है ना। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।